नमस्कार, कल भाजपा की केंदर सरकार ने CA लागू करने का नोटिफिकेशन जारी किया है 10 साल देश पे राज करने के बाद एन चनाव के पहले इन लोगों को CA की बात करनी पड़ रही है अगर 10 साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो शायद आज CA की जगे अपने कामों पे वोट माग रहे होते आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी की है किसी को भी घर चलाना मुश्किल हो रहा है इतनी ज्यादा महंगाई हो गई है कमर तोड महंगाई हो रही है उधर हमारी युवा दरदर की ठोकरे खा रहे हैं रोजगार के लिए उनके ओपर डंडे लाठियां बरसाई जा रही है ऐसे में सरकार बेरोजगारी और महंगाई का समाधान ढूंडने की बजाए है सीए की बात कर रही है तो यह बड़े दुख की बात है यह सीए आखिर है क्या बीजेपी की केंदर सरकार का कहना है कि तीन देश बांगलदेश पाकिस्तान और अफगानिस्तान इन तीन देशों के अल्प संख्यक जो है वह अगर भारत की नागरिक्ता लेना चाहें तो उन्हें भारत की नागरिक्ता दे दी जाएगी इसका मतलब बड़ी संख्या में यहां से अल्प संख्यों को को हमारे देश में लाया जाएगा उनको रोजगार दिये जाएंगे, उनके लिए घर बनाये जाएंगे, उनको यहाँ बसाया जाएगा, अजीब बात है ना, बीजेपी की केंदर सरकार से हमारे बच्चों को रोजगार दिये नहीं जा रहे, पाकिस्तान से लोगों को लाके उनके बच्चों को रोजगार देन चाहते हैं हमारे लोगों के पास तो घर नहीं है भारत के तो धेरो लोग बे घर हैं लेकिन बीजेपी वाले पाकिस्तान से लोगों को लाके उन्हें भारत में बसाना चाहते हैं उनको घर देना चाहते हैं हमारे रोजगार उनके बच्चों को देना चाहते हैं हमारे हक के घर उनमें पाकिस्तानीयों को बसाना चाहते हैं भारत सरकार का जो सरकारी पैसा हमारे परिवार और देश के विकास पर खर्च होना चाहिए वो पैसा पाकिस्तानीयों को भारत में बसाने पर खर्च किया जाएगा इन तीन देशों में लगबग धाई से तीन करोड अल्प संख्यक हैं ये तीनों बहुत गरीब देश हैं जैसे ही भारत के दर्वाजे खुलेंगे इन तीन देशों से भारी भीड हमारे भारत में आ जाएगी अगर इन धाई तीन करोड में से डेड़ करोड लोग भी भारत आ गए तो कौन देगा इनको रोजगार कहां बसाओगे इनको बीजेपी वाले अपने घर में बसाएंगे क्या इनको इनके अपने घर में रखेंगे क्या इनको बीजेपी वाले देंगे क्या इनको रोजगार क तो प्रश्ण उड़ता है कि बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है कही लोगों से मैंने बात की कुछ लोगों का कहना है कि ये पूरा का पूरा खेल वोट बैंक बनाने की गंदी राजनी थी है इन तीनों देशों से डेड़ दो करोड लोगों को अगर भारत ले आया गया और उनको चुन-चुन के इस तरह से देश के अलग-अलग भागों में बसाया गया जिससे जहां-जहां बीजेपी के वोट कम है वहां जुगियां डालके अगर इन लोगों को वहां बसाया गया तो वहां बीजेपी का एक पक्का वोट बैंक तयार हो जाएगा बीजेपी के वोट ब लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न है कि बीजेपी ये क्यों कर रही है एक तरफ बीजेपी की हर्याना सरकार हर्याना के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ है रोजगार के लिए हर्याना सरकार अपने बच्चों को इसराइल भेज रही है इसराइल में हम सब जानते हैं क हkayla जारा हुए अपने बच्चों को तो रोज़गार है नहीं और पाकिस्तानियों को भारत लाके उनके बच्चों को रोज़गार देना चाहते हो मेरी तो ये बात समझ से पर है vjp वाले पूरी दुनिया से बिल्कुल उल्टा चल रहे हैं पूरी दुनिया में कोई भी देश अपने पड़ोसी देशों के गरीबों को अपने घर नी लाना चाहता पड़ोसी देशों के लोगों को अपने देश में आने से रोकने के लिए पूरी दुनिया में हर देश तरह तरह के कानून बनाता है बॉर्डर पे दिवारे ल लगाई जाती है ताकि पड़ोसी देश का कोई भी विक्ति हमारे देश के अंदर ना सके बीजेपी शायद अकेली पार्टी है पूरी दुनिया की जो पड़ेसी देश के गरीब लोगों को अपने देश में घुसाने के लिए दरवाजे खोल रही है बिल्कुल उल्टा कर रह गए यह लोग भारत में फैक्ट्री चलाया करते थे इंडस्ट्री चलाया करते थे बड़े बड़े व्यापार किया करते थे लाखों लोगों को नौकरी देते थे रोजगार देते थे यह बीजेपी की गलत नीतियों और उनके अत्याचार से तंग आके भारत छोड़के च यह क्या बत्तमीजी है कि बांगलादेश के पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के लोगों को हमारे देश में लाके बसाएंगे और उनको हमारे बच्चों के हक के रोजगार उनको देंगे यह लोग कह रहे हैं कि 2014 के पहले आए हुए घुसपैटियों को इन नागरिक्ता दी जाएगी ऐसा नहीं है यह तो शुरुवात है एक बार यह सिलसला चालू हो गया एक बार दर्वाजे खुल गए तो फिर बहुत बड़ी संख्या में पाकिस्तानी और बंगलादेश से लोगों को इन अगरिक्ता दी जाएगी देख लेना अगले चनाव में यह बीजेपी वाले इस तारीख को बढ़ा के 2024 कर देंगे कि 2024 के आए हुए पहले वाले लोगों को दी जाएगी और फिर इसे और आगे बढ़ा देंगे मोटी मोटी बात यह है कि पाकिस्तानियों और बांगलादेशियों के लिए भारी संख्या में भारत आने के लिए बीजेपी सरकार ने दरवाजे खोल दिये यह देश के लिए बेहत खतरनाक है और इसका सबसे जादा खामियाजा उत्तरपूर नौर्थ इस्टन स्टेट्स भुगत रहे हैं खासकर आसाम आसाम के लोगो लूंप नागरिक्ता देंगे उनको हम बसाएंगे असाम में बसाएंगे असाम के लोग बहुत नौराज हैं एक तरह से देखा जाए तो हिमंत विश्व शर्मा जो बीज्यपी के मुख्य alley सबबा करना चाहि किये था उनने कहना चाहिए था कि हसाम के लोगों की संस्कृती और भाशा दोनों खत्रे में हैं. यह बलकुल बर्दाष्ट नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, पूरे देश की मांगए कि CA को वापस लिया जाए. हम किसी हालत में अपने बच्चों की नौकरिया, अपने बच्चों के रोजगार, दूसरे देश के लोगों को किसी हालत में नहीं देंगे और अगर बीजेपी नहीं मानती तो इसको वापस नहीं लेती तो इस चुनाव के अंदर बीजेपी के खिलाफ वोट करके आप अपना गुस्सा जाहिर कीजिए नमस्कार